Hello students, I am Aarti और मैं आप सबका वेलकम करती हूँ मेरी YouTube channel arti education world पर। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में हम आपकी कक्षा आठ की सामाजिक विज्ञान विषय की कार्यपत्रक नंबर बत्तीस पढ़ेंगे, जिसकी तिथि है 8 फरवरी 2021। मेरे प्यारे बच्चों, आपको विद्यार्थी के नाम में अपना नाम लिखना है और कक्षा अध्यापक के नाम में अपने क्लास टीचर का नाम। लेकिन कईयों के स्कूल में बोला गया है सब्जेक्ट की वर्कशीट है तो आप अपने सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो। तो वो बच्चे जिनके स्कूल में बोला गया है सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखो, वो लिखेंगे एसएसटी टीचर का नाम, राइट। अच्छा, अभी तक हमने पिछली वर्कशीट में देखा था अठारह सौ सैंतालीस तक जो भारत का स्वतंत्रता जो आंदोलन था वो कैसे कैसे हुआ और कैसे संगठन जो कांग्रेस वगैरह का कैसे विस्तार हुआ, कैसे आए नरम दल गरम दल। आज हम देखेंगे महात्मा गांधी का आगमन और रोलेट सत्याग्रह। चलिए शुरू करते हैं आज की वर्कशीट। सबसे पहले महात्मा गांधी का आगमन करते हैं। और हाँ बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। दक्षिण अफ्रीका में नस्ल नस्ल भेदी पाबंदियों के खिलाफ अहिंसक आंदोलन का सफलतापूर्वक नेतृत्व कर गांधी जी ने 1915 में भार, वापस भारत आए। आपको पता है दक्षिण अमेरिका में नस्ल भेदी पाबंदियां लगी हुई थी, मतलब क्या, जो काले और गोरों के साथ भेद होता था और उनसे उन, उन, वहाँ पर बहुत उनके साथ भेदभाव होता था, उनके साथ अत्याचार होते थे। तो उन्होंने वहाँ पे भी एक आंदोलन चलाया जिसमें उन्होंने हिंसा का साथ नहीं दिया। मतलब जैसे वो अहिंसा के पुजारी थे ना, बिना लड़े भिड़े, तो ऐसे आंदोलन को उन्होंने चलाया और वहाँ पे सफल होकर फिर वो वापस आए भारत में 1915 में। ठीक है, उन्होंने पहले साल पूरे भारत का दौरा किया। जब वो आए उन्होंने पूरे साल भारत का दौरा किया। इस दौरान वहाँ के लोगों, उनकी ज़रूरतें क्या हैं, उनके हालात क्या हैं, इस बात को समझने में गांधी जी लगे रहे। उनके शुरुआती प्रयास स्थायी स्थानीय आंदोलन, जो उनके शुरुआत में जो उन्होंने कोशिशें की वो क्या थी, वो थी जो जो लोकल जो आंदोलन चल रहे थे, जो छोटी छोटी चीज़ें थी, जैसे चंपारण है ना, चंपारण में उन्होंने एक आंदोलन करा था किस चीज़ के लिए, नील की खेती करने वाले किसानों के लिए, क्योंकि उनकी बहुत सारी मांगे थी, तो उनके लिए गांधी जी ने आंदोलन लड़ा। 1917 में खेड़ा यानी कि किसानों के लिए 1918 में उन्होंने आंदोलन लड़ा, है ना। 1917 में तो चंपारण वाला हो गया और 1918 में इन्होंने खेड़ा जो स्थानीय आंदोलन थे उनमें उन उनमें सहयोग दिया। और अहमदाबाद, जो अहमदाबाद में मिल मजदूरों के लिए 1918 में थे, ये दोनों जो खेड़ा का था और अहमदाबाद का, दोनों 1918 के थे। ठीक है, तो आपको समझ में आया 1915 में आए, 1916 में उन्होंने चारों तरफ भ्रमण किया पूरे भारत में, 1917 में चंपारण आंदोलन में शरीक हुए, 1918 में खेड़ा और अहमदाबाद का जो आंदोलन था उसमें मुख्य भूमिका निभाई। 1918 के बाद 1919 तो आपको सबको पता ही है जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, है ना। तो उसमें उन्होंने रोलेट सत्याग्रह क्रिया, खिलाफत आंदोलन चलाया और असहयोग जो आंदोलन था, है ना, जो उनका बहुत जो महत्वपूर्ण, बहुत ही ज़्यादा फेमस आंदोलन है आपका सिविल डिसोबीडियंस आंदोलन, असहयोग आंदोलन, इन सब का नेतृत्व उन्होंने 1919 से लेके 1922 के बीच किया। रोलेट एक्ट यानी कि रोलेट सत्याग्रह, खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन, तीनों ही इंपॉर्टेंट है बच्चों ये। चलिए अब ये पढ़ लिया हमने, अब पढ़ते हैं ये रोलेट सत्याग्रह है क्या, जिसमें उन्होंने आपका नेतृत्व किया था। 1919 में अंग्रेजी सरकार ने एक रोलेट एक्ट बनाया, यानी कि एक रोलेट कानून बनाया। इसका उद्देश्य था अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मूल अधिकारों पे अंकुश लगाना। मतलब वो चाहते थे भारत में अगर कोई अपनी आज़ादी के लिए कुछ करता था तो उन्होंने क्या करा, वो अपनी अभिव्यक्ति नहीं कर सकते, मतलब समाचार पत्रों के थ्रू या कहीं पे भाषा के विरुद्ध, क्योंकि उन्हें पता था अंग्रेजों को कि हमारे खिलाफ हो जाएंगे अगर ये कुछ बोलेंगे, तो उन्होंने बोलने पे लिखने पे ही पाबंदी लगा दी। पुलिस को और आजार और, और, और ज़्यादा अधिकार दे दिए। तो ये था रोलेट एक्ट की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पे पाबंदी और पुलिस को ज़्यादा अधिकार। गांधी जी ने लोगों से आह्वान किया कि इस कानून का विरोध करने के लिए 6 अप्रैल 1919 को अहिंसक विरोध के द्वारा अपमान और याचना दिवस के रूप में मनाया जाए और हड़तालें की जाए। तो गांधी जी ने ये बोला कि भाई इन्होंने ये कानून लाया, लाया है, हम इसका विरोध करेंगे और 6 अप्रैल को हम क्या करेंगे, हम लड़ेंगे भिड़ेंगे तो नहीं, लेकिन अपमान और याचना दिवस मनाएंगे इसके खिलाफ और हड़तालें करेंगे कि भाई हम नहीं काम कर रहे, है ना। तो ये गांधी जी ने आह्वान किया लोगों को, लोगों को बोला। यह ब्रिटिश सरकार के खिलाफ पहला अखिल भारतीय संघर्ष था, हालांकि ये मोटे तौर पर शहरों तक सीमित था। तो सबसे पहला जो इन्होंने अखिल भारतीय संघर्ष था ये था हमारा, जो इन्होंने 6 अप्रैल 1919 को करा। वैसे ये ज़्यादा गांवों तक पहुंचा नहीं, शहरों तक ही सीमित रहकर हो रह गया। सरकार ने इस आंदोलन को कुचल, कुचलने के लिए दमनकारी रास्ता बनाया। तो अब सरकार को कहाँ क्यों सुहाएगी भाई ये बात, जब उसके खिलाफ हो रही है, अंग्रेजों का शासन था, अब अंग्रेजों के खिलाफ कोई कुछ करे तो अंग्रेज तो इस चीज़ को वो नहीं करेंगे। तो उन्होंने इसके लिए दमनकारी नीति बताई। दमन होता है इसको दबाना, इसको ख़त्म कर देना। 13 अप्रैल 1919 को बैसाखी के दिन, तो तेरह अप्रैल की बात है जब 1919 था और बैसाखी का दिन था, जलियांवाला बाग में एक शांतिपूर्ण सभा के ऊपर बिना किसी चेतावनी के अंग्रेजी जनरल डायर ने गोलियां चलवा दी। आपको पता ही है जलियांवाला बाग हत्याकांड 13 अप्रैल 1919 को हुआ। तो वहाँ पे लोग सभा कर रहे थे और अंग्रेजों ने ना कुछ बोला कि हम गोली चला देंगे चले जाओ या कुछ कर देंगे, बिना बताए ही दग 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 गोलियां दाग दी। सारे लोग मारे गए, जिनमें बुजुर्ग और बच्चे भी शामिल थे। तो ये उन्होंने इतना मतलब इतने बिल्कुल उनके दया नहीं दिखाई, कुछ नहीं करा, बोला नहीं, बस गोलियां चला दी। और एक आदमी नहीं था उसमें। ये कहते हैं कि वहाँ का जो कुआं था वो भर गया था, इतनी लाशें थी। इस जनसंहार पर अपनी पीड़ा और गुस्सा जताते हुए रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की पदवी लौटा दी। जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे ना, उनको ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की एक उपाधि दी थी, एक पुरस्कार दिया था, एक सम्मान दिया था। तो रविन्द्रनाथ रविन्द्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि लौटा दी। भाई मुझे नहीं चाहिए, तुम मेरे देश के लोगों के साथ तो इतना अत्याचार कर रहे हो और मुझे दे रहे हो नाइटहुड की, मैं क्यों लूँ? तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने अपनी नाइटहुड की उपाधि इस जनसंहार को देखकर लौटा दी थी। अगर ये क्वेश्चन आ जाए कि क्यों लौटाई थी, तो आप लिख देंगे 1919 के जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद, ठीक है, उसके कारण। चलिए आप पढ़ लेते हैं खिलाफत आंदोलन और असहयोग आंदोलन का आह्वान, ठीक है। प्रथम युद्ध प्रथम युद्ध में तुर्की की हार के बाद अंग्रेजों ने तुर्की के सुल्तान, जो पूरे विश्व के मुसलमानों का खलीफा माना जाता है, के ऊपर बहुत सख्त संधि थोप दी। जब पहला वर्ल्ड वार हुआ, प्रथम विश्व युद्ध हुआ, तो जब उसमें तुर्की की हार हो गई तो अंग्रेजों ने क्या करा, जो तुर्की के सुल्तान थे, तुर्की के सुल्तान को माना जाता था, जो पूरे संसार के मुसलमान हैं उनका खलीफा माना जाता था तुर्की के सुल्तान को, तो उनके ऊपर एक संधि थोपी जो बड़ी ही स्ट्रिक्ट थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद अंग्रेजों में गुस्सा हुए भारतीय मुस्लिम इस संधि से आग बबूला हो गए। अब भारत में भी तो मुसलमान रहते हैं और अंग्रेजों ने जलियांवाला बाग हत्याकांड कर दिया था, तो इससे तो गुस्से में थे ही सारे भारतीय। अब भारतीय मुस्लिमों ने जब ये सुना कि पूरे विश्व के जो खलीफा हैं तुर्की के सुल्तान, उनके ऊपर एक इतनी सख्त संधि थोप दी है, तो उनमें भी गुस्सा भर गया। खिलाफत आंदोलन के नेता मोहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेजों के खिलाफ पथ आंदोलन शुरू कर दिया। उन्होंने उसके खिलाफ आंदोलन शुरू करा, जिसका उद्देश्य था कि तुर्की के जो सुल्तान थे, यानी कि जो सबका खलीफा था, उनकी शक्तियों को फिर से लाया जाए। तो इसलिए खिलाफत आंदोलन शुरू हुआ था। अगर ये क्वेश्चन आता है खिलाफत आंदोलन क्यों हुआ, तो आप लिख देंगे खिलाफत आंदोलन मोहम्मद अली और शौकत अली ने अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन शुरू करा था, जिसका उद्देश्य तुर्की के सुल्तान की शक्तियों को फिर से बहाल करना था। ठीक है, चलिए, गांधी जी ने उनके आह्वान का समर्थन किया और अंग्रेज कांग्रेस से आग्रह किया था कि वे पंजाब में हुए अत्याचारों, यानी कि जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसके और खिलाफत के मामले में हुए अत्याचार के खिलाफ आवाज़ उठाएं और स्वराज की मांग करें। तो गांधी जी ने ये आह्वान किया था और ये बोला था कि भाई जो अत्याचार हुआ है, जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ, इतने लोग मारे गए, खिलाफत मामला भी चल रहा है, इसमें भी अत्याचार हो रहा है, इसके खिलाफ हमें आवाज़ उठानी है और अपने स्वराज्य की मांग करनी है कि हम अपना राज्य खुद संभालेंगे। ठीक है, ये हमने पढ़ लिया। अब कर लेते हैं इसके प्रश्न उत्तर। पांच इसमें प्रश्न दिए गए हैं, उन्हें फटाफट से कर लेते हैं। पहला क्वेश्चन, भारत में 1915 में भारत आने के बाद गांधी जी द्वारा कुछ स्थानीय आंदोलन को लिखिए। उन्होंने उनके शुरुआती प्रयास स्थानीय आंदोलन चंपारण यानी कि नील की खेती 1917 में खेड़ा और अहमदाबाद मिल मजदूर के 1918 के रूप में सामने आए। ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर एक के उत्तर में। हो गया आपका प्रश्न नंबर एक। चलिए अब चलते हैं प्रश्न नंबर दो पर। प्रश्न नंबर दो में पूछा गया है, रोलेक्ट कानून का भारतीय नेताओं ने विरोध क्यों किया? तो इसका उत्तर आप इस तरीके से लिखें। मार्च 1919 में रोलेट एक्ट में भारत में राज कर रही ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में उभर रही राष्ट्रीय आंदोलन को खत्म करने के उद्देश्य से बनाया गया था। इस कानून का विरोध करते हुए देश में कई हड़तालें, जुलूस जुलूस और प्रदर्शन होने लगे। गांधी जी ने इन व्यापक हड़ताल का भी आह्वान किया। तो ये लिख देंगे आप रोलेक्ट एक्ट के बारे में, रोलेक्ट कानून के इसके उत्तर में। ठीक है, ये हो गया आपका प्रश्न नंबर दो। प्रश्न नंबर तीन में पूछा गया है खिलाफत आंदोलन क्या था? तो मोहम्मद अली जिन्ना और शौकत सॉरी मोहम्मद अली और शौकत अली ने इस आंदोलन के प्रभावशाली नेता थे, है ना, और उनके नेता भी आ गए, हमने नेता के नाम लिख दिए। और उन्होंने इसका अवसर समझा कि गांधी जी ने इसे हिंदू मुस्लिम एकता का स्वर्ण अवसर समझा, अतः गांधी जी ने इस आंदोलन का समर्थन किया और खिलाफत आंदोलन इसमें गांधी जी को अध्यक्ष चुना गया। तो ये आप लिख देंगे इसके उत्तर में प्रश्न नंबर तीन के। और बच्चों अगर आप लिखना चाहो तो खिलाफत आंदोलन का आप ये भी लिख सकते हो। देखो यहाँ से लेके यहाँ तक ये आपके प्रश्न नंबर तीन का उत्तर है। चाहे तो आप इस तरीके से लिख लीजिए और चाहे जो मैंने लिखा है उसको लिख लीजिए। ठीक है, प्रश्न नंबर चार, गांधी जी ने असहयोग आंदोलन का आह्वान क्यों किया? क्यों बोला उन्होंने ऐसा असहयोग आंदोलन क्यों शुरू करा? भारत में अंग्रेजी सरकार सरकार भारतीयों को सहयोग से ही चलती थी। अंग्रेजी हुकूम हुकूमत में विभिन्न सहयोगों को रोकना ही असहयोग था। जो अंग्रेजी जो सहयोग कर रहे थे हम कि ये भी करो वो भी करो, तो हम असहयोग मतलब उनके साथ कोऑपरेट नहीं करना, उन सब चीज़ों को रोकना। ब्रिटिश भारत में सभी राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक संस्थाओं का बहिष्कार, जिससे संस्कारी सरकारी तंत्र ठप हो गया, इस आंदोलन का उद्देश्य था। तो ये लिख देंगे आप असहयोग का, ये एकदम सही उत्तर होगा आपका। चलिए प्रश्न नंबर पाँच, आपके विचार से गांधी जी ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन क्यों किया हो गया? तो आप लिख देंगे भारत में महात्मा गांधी का पहला बड़ा राजनीतिक अभियान खिलाफत आंदोलन में भाग लेना था। यह मुहिम कुछ भारतीय मुसलमान द्वारा शुरू कर गई थी। उद्देश्य था तुर्की में इस्लाम के खिलाफ खलीफा सुल्तान की गद्दी और उसका साम्राज्य बचाना। मई उन्नीस सौ उन्नीस में खिलाफत सभाओं में गांधी जी के भाषण शुरू हुए। तो ये लिख देंगे आप प्रश्न नंबर पाँच के उत्तर में। तो बच्चों ये हो गई आपकी वर्कशीट आपकी एसएसटी की मंडे की।
आशा करती हूँ कि आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। बच्चों, अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी है, आपको समझ आता है मेरा पढ़ाया हुआ, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और एक कमेंट लिख कर जाएँ कि आपको वीडियो हेल्पफुल रही या नहीं। Thank you students.